सो गाइज, आज की इस वीडियो में एक बार फिर बात करने वाले हैं पोको की तरफ से जल्द लॉन्च होने वाली पोको x5 series की। इस सीरीज़ में आपको दो ही स्मार्टफोन देखने को मिलेंगे, poco x5 pro जो कि चाइना में लॉन्च किए गए Redmi Note 12 Pro Speed Edition का रीब्रांड वर्जन देखने को मिलेगा इंडियन मार्केट के अंदर Poco x5 Pro 5G के नाम से। और दूसरा स्मार्टफोन होगा Poco x5 5G smartphone जो कि चाइना में लॉन्च किए गए Redmi Note 12 5G smartphone का रीब्रांड वर्जन देखने को मिलेगा। तो सो गाइस, आज की इस वीडियो में बात करेंगे Poco X5 5G smartphone के कंफर्म स्पेसिफिकेशन और एक्सपेक्टेड प्राइस की, क्योंकि ये स्मार्टफोन चाइना में लॉन्च हो चुका है लेकिन Redmi Note 12 5G के नाम से। सो गाइस, जानकारी के लिए बने रहिए वीडियो में एंड तक। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आपको लेटेस्ट स्मार्टफोन के रिगार्डिंग लेटेस्ट न्यूज़ कंटिन्यू मिलती रहेगी। तो चलिए गाइस, शुरुआत करते हैं अपनी वीडियो की, और वीडियो की शुरुआत करेंगे सबसे पहले Poco X5 5G smartphone के बिल्ड क्वालिटी से। तो प्लास्टिक के बैक के साथ प्लास्टिक का मिडिल का फ्रेम मिलेगा और फ्रंट में मिलेगी आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन, यानी कि बिल्ड क्वालिटी काफ़ी टॉप नॉच मिलने वाली, बिल्ड क्वालिटी से आपको शिकायत नहीं आएगी। अगर बात करें डिज़ाइन की तो जनरली पोको के डिज़ाइन के साथ आने वाला है ये स्मार्टफोन, यहाँ पर आपको डिज़ाइन में ज़्यादा शिकायत नहीं मिलने वाली। अब बात करते हैं फ़ोन के डिस्प्ले की, तो डिस्प्ले में आपको 6.67 इंचज़ की एक फुल एच डी प्लस वाले रिजोल्यूशन के साथ एक सैमसंग की सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगी। जी हाँ, सैमसंग की सुपर एमोलेड डिस्प्ले, वो भी 120 गीगाहर्ट्ज़ के हायर रिफ्रेश रेट के साथ, यानी कि डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी मक्खन मिलने वाली है, डिस्प्ले से आपको शिकायत नहीं आएगी। यहाँ पर मिलेगी आपको 1200 निट्स की मैक्सिमम पीक ब्राइटनेस, ब्राइटनेस काफ़ी बढ़िया मिलेगी, इंडोर आउटडोर विजिबिलिटी काफ़ी बढ़िया मिल जाएगी। यहाँ पर आपको ब्राइटनेस में बिल्कुल भी शिकायत नहीं आने वाली। HDR10+ की सर्टिफिकेशन मिल जाएगी, वाइड वन एल वन की सर्टिफिकेशन मिल जाएगी, यानी कि ऑनलाइन कंटेंट वॉच करने के लिए काफ़ी बढ़िया डिस्प्ले मिलने वाली है, चाहे नेटफ्लिक्स हो, चाहे प्राइम वीडियो हो और चाहे गेमिंग हो। तो यहाँ पर आपको बिल्कुल भी शिकायत नहीं आने वाली। अगर बात करें ऑपरेटिंग सिस्टम की तो आउट ऑफ बॉक्स आपको एंड्रॉयड वर्जन 12 ही देखने को मिलेगा और MIUI 13 पर ये रन करने वाला है, यानी कि ब्लोटवेयर होंगे लेकिन जिन्हें आप ईजिली अनइंस्टॉल कर पाएंगे, तो सॉफ्टवेयर में आपको बिल्कुल भी शिकायत नहीं आने वाली। अगर सिक्योरिटी की बात करें तो साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर और फेस अनलॉक मिलेगा आपको सिक्योरिटी के तौर पर। तो दोस्तों बात करते हैं फ़ोन में परफॉर्मेंस की, तो परफॉर्मेंस में क्वालकॉम की एक पावरफुल गेमिंग चिपसेट देखने को मिलेगी, क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 की एक 5G वाली चिपसेट देखने को मिलेगी, जो कि 6 नैनोमीटर फैब्रिकेशन बनी हुई है, एक पावरफुल गेमिंग चिपसेट है। सीपीयू परफॉर्मेंस की बात करें तो 2.2 गीगाहर्ट्ज़ की मैक्सिमम पीक क्लॉक स्पीड मिलेगी, यानी कि सीपीयू परफॉर्मेंस भी काफ़ी बढ़िया मिलने वाली है। एडिनो 619 का जीपी मिल जाएगा, जीपी काफ़ी बढ़िया मिलेगा। यहाँ पर आपको ग्राफिक्स से रिलेटेड जो भी टास्क होंगे आप इजीली निपटा पाएंगे, ग्राफिक्स में आपको बिल्कुल भी शिकायत नहीं आने वाली।
L P D D R four X वाली रैम और U F S two point two version वाली स्टोरेज सपोर्ट देखने को मिलेगी इस फोन के अंदर। यानी कि परफॉर्मेंस का सेगमेंट काफ़ी बढ़िया मिलने वाला है, परफॉर्मेंस में आपको शिकायत नहीं आने वाली। तो दोस्तों अब बात करते हैं फ़ोन के कैमरा डिपार्टमेंट की। तो यहाँ पर मिलेगा आपको ट्रिपल ईयर कैमरे का सेटअप, 48 मेगापिक्सल का मेन सेंसर होगा। यहाँ पर आपको ओ एस की सपोर्ट नहीं मिलने वाली। 8 मेगापिक्सल का ultra wide and 2 megapixel का मैक्रो लेंस देखने को मिलेगा। 1080 पिक्सल पे वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। जी हाँ, 1080 पिक्सल पे वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन दिया जाएगा। अगर बात करें सेल्फी कैमरे की तो पंच होल के साथ आपको 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा। यहाँ पर भी आप 1080 पिक्सल पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। ओवरऑल कैमरा काफ़ी बढ़िया मिलने वाले, कैमरे से आपको ज़्यादा शिकायत नहीं आने वाली। इस फोन के अंदर आपको three point five M audio jack देखने को मिल जाएगा। एन एफ सी सपोर्टेड होने वाला ये स्मार्टफोन। दोस्तों अब बात करते हैं फ़ोन के बैटरी डिपार्टमेंट की। तो यहाँ पर मिलेगी आपको 5000 एम एच की बैटरी और बैटरी को चार्ज करने के लिए 33 वाट फास्ट चार्जिंग की support and 33 watt fast charger आपको इनबॉक्स देखने को मिल जाएगा फ़ोन के ही साथ and U S B type C port मिल जाएगा आपको चार्जिंग के लिए। तो दोस्तों अब बात करते हैं फ़ोन के एक्सपेक्टेड प्राइस की। तो एक्सपेक्टेड है ये स्मार्टफोन आपको 18 से बीस हज़ार के बीच में देखने को मिलेगा इंडियन मार्केट के अंदर, वो भी बहुत जल्द। सो गाइज अब बात करते हैं फ़ोन के लॉन्चिंग डेट की। तो लॉन्चिंग डेट कंफर्म हो चुकी है। ये सीरीज यानी कि Poco X5 series India में 6 फरवरी को ऑफिशियल लॉन्च होने वाली है। ये ऑफिशियल कंफर्म कर दिया है पोको ने। तो दोस्तों ये थे Poco X5 5G smartphone के कंफर्म स्पेसिफिकेशन और एक्सपेक्टेड प्राइस। कैसी लगी वीडियो कमेंट्स करके जरूर बताइए। आज की इस वीडियो में इतना ही, कल फिर मिलेंगे एक और न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you watching this video. जय हिंद।